प्यारे बच्चों, एक खरगोश किसी खेत में बैठा हुआ था। उसके बच्चे इधर उधर खेल रहे थे। बच्चों को देखकर एक उकाब नीचे उड़ा और वो बच्चों को पंजे में दबाकर उड़ गया। खरगोश ने चिल्लाकर कहा,
अच्छे उकाब, अच्छे उकाब, मेरे बच्चों को लेके ना जाओ, ये तुम्हारे हक में अच्छा नहीं होगा।
उकाब को खरगोश की बात सुनकर हंसी आ गई। उसने हिकारत से कहा, भला खरगोश मेरा क्या बिगाड़ सकता है? उकाब दोनों बच्चों को लेकर अपने घोंसले में जा बैठा और थोड़ी देर में उन्हें नोच कर खा गया। इधर खरगोश बोला,
अब हम भी उकाब को ऐसा मजा चखाएंगे कि वो भी याद करेगा।
रात के वक्त सब खरगोश इकट्ठे होकर उस दरख्त की जड़ खोदने लगे जिस पे उकाब का घोंसला था। रात भर वो अपने काम में लगे रहे। सुबह होते ही सब के सब झाड़ियों में छुप गए। तीसरे दिन दरख्त की जड़ें बिल्कुल खोखली हो गईं। इत्तेफाक से उसी रात ऐसी आंधी चली कि दरख्त जड़ से उखड़कर दूर जा पड़ा और उकाब का घोंसला टुकड़े टुकड़े हो गया। किसी ने सच ही कहा है, दुश्मन को कभी कमजोर और हकीर नहीं समझना चाहिए।